हालो व्यूर्स वालकम टू प्रॉक्सी ग्यान आज हूं टॉपिक डिस्कस करेंगे उसका नाम है टाइम एड डिस्टैंस तो जैसे आपको टॉपिक से भी क्लियर हो रहा होगा कि किस टाइम में हम कुछ डिस्टैंस जो है व्यों ट्रेल करने की कोशिश करेंगे दिस्टैंस पीजिए सपोज तो आपको बोला जए कि एक इन सांडय है यह वह इस डिस्टैंस को जाने में 15 मिनिट्स बदान और यह वह लाता है त्रॉच मी निटलनुत लाता है एक दिस्टेंस दिया है और उस डिस्टेंस को ट्रेवल करने में जैसे आपको यहां से अपने स्कूल जाना है SUPPOS तो एक को 15 लगते है इसका क्या मतलब है इसका मतलब है जिसको 15 मिनिट लग रहे है वो तेज चल रहा है उसकी efficiency चलने की जो गरिफदार है वो तेज है वो ज़ादा है और उसको कम ताइम लग रहा है उसकी स्पीड बोलेगी हां कम है तब उसको जहादा टाइम लग रहा है, मतलब आस्ता आस्ता चलना यह आस्ता आस्ता चलना और तेज चलना यह जो है mathematically के लिए इसको खाजाता है speed, क्या खाजाता है speak, तो time and distance से एक नई चीज निकल के आती है, जिसको कहा जाता है speed, ठीक है, तो speed क्या होती है, जो main इसमें topic है, वह speed ही हम calculate तरहें, तो speed क्या होता है, speed होता है basically, जो आप distance travel कर रहे हो, distance travel, divide by time taker, वह time to cover the distance, ठीक है, तो क्या होता है speed, speed is the ratio of distance travel with the time, time, वह time जो वह वहला distance travel करने में लगा, तो इसको उतरहें short form में लिखें, that is, अगर speed को S से लिखू, तो distance को D से लिखू, और time को T से लिखू, तो formula निकल गया रहा, पहला formula, speed equals to distance upon time, और रेडी आपको formula पता है, जस्ट हमें एक revision कर रहे हैं, तो speed basically बताती है, distance और time के पीच में एक relation बताती है, और इससे पता चलता है हमें, कि एक unit है, जो रिलेट कर रहा है, distance और time, तो यह रहा speed equals to distance upon time, अगर आपको यह formula याद है, और इस formula में अगर आप देखो, तो तीन चीज़ है, speed, एक distance और एक time, तो आपको बता है, कोई भी mathematical formula होता है, उसमें जितने भी unknowns होते हैं, अगर एक की value नहीं पता, आपकी सब की value पता है, तो जिसकी value नहीं पता हो आप नहीं कहा सकते हैं, तो जैसे आपको यहाँ पर example में, इस आप में ले ले लेता हो, example के तोर पे, एक distance है, 5 km, ठीक है, 5 km एक distance है, और इसको चलने में लगते हैं किसी को 2 minutes, इतने 2 minutes, 5 km का distance, 2 minutes पे possible नहीं लगदा है, थोड़ा से इसको बढ़ा रहे लेता है, possible भी होना चाहिए, 10 km ले लेते हैं, 10 km का distance है, और इसको cover करने में किसी को 5 minutes लग रहे हैं, तो obviously पैज़न तो चलने रहा होगा, 5 minutes में 10 km मतलब, एक minute पे 2 km चल रहा है, obviously तो किसी चीज से travel कर रहा है, car pipe किसी से, तो पताव उसकी speed कितनी होगा, speed जो आपका bike या car होगी है, उसमें 1 meter लगावाते है, अगर आपसे देखा हो देहां से, ऐसा meter होता है, जहां लिखा होता है, 0, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, और यहां यह भी लिखा होता है 1 km per hour, अगर आप देहां से देखा हो, तो आपके बास एक यह needle होती है, जो आप इतना accelerator दो उसे हिसाब से reflect होगी है, तो basically यह आपको, जो meter होता है, आपको किया बताता है, car का, bike का, कि आप कितनी speed से travel कर दे हो, और जैसे में आपको area भी बता रहा था, कि units matter करते हैं, जो हम distance है, उसका unit क्या है, time का unit क्या है, तो यहां पर जो unit जर लिए दू किलोमेटर पर और आजाता है, तो यहां भी हम उतकी बात करेंगे, पर फार्म्ला समझने की कोशिश करें, तो 10 km, 5 minutes में, तो speed कितनी भी, तो speed यहां पर कितनी भी speed, distance traveled upon time taken to cover that distance, तो distance जो travel किया हो, 10 km, distance भी आपने लिखने हैं, आप speed minutes भी लिखने हैं, divided by time कितना लगा, 5 minutes, 5 to the 10, यहां, km per minutes, यहां से आपको पता चला basically speed से, कि एक minute में unit time में, वो कितनी km travel करता है, तो ऐसा इंसान जो 10 km, 5 minutes में चल रहा है, पाद ही estimate कर लिया, तो वो एक minute में 2 km चल रहा होगा, यह उसकी क्या अपनी speed, ठीक है, अगर आप यहां सही देखें, अगर मैं time को यहां ले जाओ, और speed को यहां ले जाओ, तो यह क्या बन जाएगा, t equal to d upon s, मतलब time taken to cover a distance is equal to the distance driver, वो distance जो उस time के लिए चला गया, divided by speed, तो speed तो fix रहेगी न, एक इनसान अगर चल रहा है, तो उसकी speed, जो है, अगर आप इस पे आगे detail पे आएगे तो अब पच्छा है, अभी, अगर यहां पर मैं t को यहां ले जाओ और d को यहां रखो, तो आपको ऐसा दिखेंगा, s multiplied t equal to d, और d equal to s into t, तो यह तीन formulas जो हैं, आप जो हैं, अपने इसमाख में fit कर लेंगे, basically formula 1 ही है, उसको interpret करके लिखा गया है, तो हमें जो चाहिए होगा हम उसको left side में कर रहे हैं, अगर हमें speed चाहिए, तो right side में हमने एका distance, spot time, इसी को relate किया, इसी को हमने थोटा सा solve किया, और अगर हमें time चाहिए, हमें speed दी है और distance दी है, time निकालना है तो formula यह बन जाएगा, और अगर हमें distance निकालना है और speed और time दी होने है, जैसे मैं इसके लिए example दू, एक इंसान की speed है 2 km per off, एक घंटे में इसका क्या मतलब है speed का 2 km per off का, जो इंसान है जो particular इसकी बात हुरी है वो एक घंटे में 2 km चलता है, और वो चार घंटे के लिए चल रहा है, कितने के लिए? चार घंटे के लिए चल रहा है, तो पताइए उसने कितना distance दी होगा, speed आपको दी है और time दी है, speed to time दी है आपको distance पूछ रहा, तो formula कौन सा लगेगा यह बला, distance equal to speed into time, speed है 2 km per hour, है ना, इस slash करके difference भी नीचे में लिए तो time है 4 hours, मैंने आपको पहले ही कहा, यूनिट्स सेम होने चाहिए, यह hours और hour cancel, photos are 8, 8 km, obvious है कि अगर कोई एक घंटे में 2 km चल रहा है, तो 2 घंटे में कितना चलेगा, 2 घंटे में 4 km, 3 घंटे में 6 km, और 4 घंटे में 8 km, कोई हमने निकाला कि 4 घंटे में कितना distance पूछ रहा ही है, तो basically आप speed से यह information ले सकते हो, कि अगर आपको particular pause में time लिया हुआ है, एक घंटे में 2 km दी है, तो आप कितने भी घंटे के लिए 1 km निगाल सकते हो, और उटा भी कर सकते हो, अगर आपको एक घंटे में 2 km चल रहा है, तो पूछ है आपको, कि 4 km कितने घंटे में चलेगा, तो यह double करना पड़ना तो इसको भी double करना पड़ेगा, एक किंटे में 2 km तो और 4 km दो किंटे में चलेगा, तो फॉमुले में जाय किना, speed आपको यह सारा information दे लेती है, अब हम जैसे-जैसे questions करेंगे, विल्का use करना हम सिखेंगे, तो सबसे पहले उससे पहले हम चलेंगे, यूनिट्स के बारे में थोड़े सी information देंगे, कि straightaway कोशें जो हम वो यूनिट्स पे आजाता है, थोड़ा सा कोशें आजाता है, यूनिट्स के लिए convergence आजाती है, वो हम देखेंगे, तो जैसे अगर आपको कोई बोले है, सबसे पहले में यूनिट्स देखते हैं, इसके सबसे पहले distance के, तो आपको पता है distance जो है, उसके हम क्या क्या unit लेते हैं, या तो kilometer लेते हैं, बड़ा unit उससे छोटा meter, और उससे छोटा centimeter होता है, अपको यहां discuss नहीं होगा, क्लोमेटर और मेटर में ही आपका question बोलो, इसलिए इसको में रहाए रहते हैं, क्लोमेटर तो बहुत छोटा हो गया, जब जर्मले चल रहे हो अपना distance क्लोमेटर या मेटर में ही बात करा, और क्लोमेटर और मेटर में क्या relation है, और मेटर से किलोमेटर में जाना है तो थाउजन से डिवाइड रहते हैं, तो अगर आपको क्लोमेटर से मेटर में जाना है तो वैल्यू थाउजन पुट करतो हो, और मेटर से किलोमेटर में जाना है तो थाउजन से डिवाइड बड़े से छोटे में जाना तो मुल्टिप्लाई तो छोटे से बड़े में जाना तो दिवाइड दूसरी बात में ताइम था, ताइम की उनिट्स के हैं आपको अर्रेडी पता है ताइम के जो यूनिट है सबसे परदा यूनिट में है और इसको हर शॉट में लिखेंगे या जिसको शॉट में मिन लिखेंगे एंज लास्ट में सेकंड्स तो सेकंड्स को से लिखेंगे और इंवे रिलेशन आपको पता है वह बहुत ईजी सा रिलेशन है वन और इक हटे में कितने मिनट्स होते हैं 60 मिनट्स होते हैं one minute equal to But 1 minute में कितने seconds हो थे है 60 seconds हो एक घटे में 60 minutes और एक minute में 60 seconds кितने seconds होगे पैले और और minute में कनमट करते है 60 minutes और जो minute की value है 1 minute की value ways 60 seconds तो minutes की जाए महीं क्या लेख सकता हो 60 seconds 60 x 60, 360 तो this is 3600 3600 एक गंटे में कितने seconds आगे? 3600 यह आपको पता है हम छोड़ी सी revision कर रहे हैं क्योंकि इनके भिहा काम नहीं चलेगा जो भी question होगा, उसमें दो लोगों के अगर बात हो रही है तो दोनों का distance की बात हो रही है में लोगों पहलोगा, दूसरे का मीटर में. फैक वाव के नहीं जटेता सब्सक्रा अगर की उसमेद की बात ही तो दूसरे का मीटर मीटर में लेंगा अगर एक का time मीटर में तो दूसरे का भी hours में पहलें, अगर electro model locked दूसरे का propose लिबा भी units में तो यह थोड़ा सा समझा आ गया, वान किलो मिटर में 1000 मीटर, और उल्टा एक मीटर में 1 upon 1000, बड़े से छोड़ा जाएंगे तो multiply, छोटे से बड़ा जाएंगे तो divide, सेम बात हमां time making है, अगर एक मिनटे में साथ मिनट है, तो therefore, एक मिनट में कितने मिनटे होंगे, 1 upon 60 odd, वैसे ही, एक सकिंड में कितने मिनट होंगे, 1 upon 60 odd, बड़े से छोटे में जाते हैं, अगर बड़े से छोटे में तो multiplication करते हैं, इस number 60 से, और अगर छोटे से बड़े में जाते हैं, तो divide हो जाते हैं, तो यह भी आप रंटों कर लिए हैं, तो अब हम देखते हैं, कुछ convergence, जो आपको दिकत कर सबती है, तो जैसे आपको बोले, कि convert करो, convert, 3 is to 1 by 4 in minutes, 3 is to 1 by 4 or, तो आपने number देखा होगा, ऐसे, mixed fraction बोलते हैं, इसको, 3 is to 1 by 4 ors को minute में convert किजिए, यह कितने minutes होते हैं, तो अगर simple होता, अगर आपको कुछ 2 ors कितने minutes के बराबर हैं, तो आप और की value कर दोगे, 60 minutes, आपको मिल रहेगा 120 minutes, simple हैं, अग 2 के साथ, यह कुछ बटे में लिख द हैं, basically mixed fraction बोल है, इसको अलग कर दो, और इसको अलग कर दो, जब भी mixed fraction दिखें, 3 is to 1 by 4, इसको solve करेंगा 3 का 3, plus 1 by 4, बीच में क्या लगा दोते हैं, plus, अब आपको और से minute बजाना है, तो और की value राब दो, और की value है, 60 minutes, plus 1 by 4, 60 minutes, तो 3 को 60 से करेंगे, तो 180 minutes, plus 4, 15 जा 60, तो 60 minutes, ठीक हैं, तो कितने minutes होगे total? sorry, this is 15, तो 180 और 15, 180 minutes, ठीक है, समझा आ गया, clear होगे, तो हमें देखा, कि अगर हमें time दिया हुआ है, कुछ इस mixed fraction में है, तो हम और से minutes में क्या से जाएंगे, अब मैं इसको थोड़ा से उल्टा करता हूँ, कि अगर आपको कोई बोले, 185 minutes को करो, 185 minutes कितने hours होते हैं, यह पता, जब मैंने आपको कहा था, छोटे से बड़े वे जाना है, बैसी क्या करना है, इस number को, 185 को 60 से divide करना, 60 से गहेंगे divide, तो divide करो, यहाँ पर क्या मिलेगा, तो जब भी minutes छोटे लिवेट से बड़े में जाना है, minutes और जाना के लिए 60 से divide करते हैं, तो 60 से divide कर दिया, 63 से 190, यहाँ मिला पद्रा, अब यह further divide नहीं हो सकता, इसका मतलब जो यह आपको था, यह थे hours, और यह जो बच गए यह क्या है, यह क्या है, answer, 3 hours plus 15 minutes, ऐसे लिखते हैं, dividend equal to divisory proportion plus remember, ऐसे लिखते हैं, तो 3 hours plus 15 minutes, अब 15 minutes कितने हिंटे होती है, तो minute को घंटो में बदने के लिए 60 से divide करते हैं, ऐसे लिखते हैं, minutes को hours में करवट करना है, तो 60 से divide कर दे हैं, तो this is 3 hours plus one of our four hours, और इन दूनों नंबर को इकठी करने का तरीक है, 3 is to 1 by 4, प्लस को अड़ा तो mixed fraction उसके साथ लिखते हैं, तो यह हम उने देखा, कैसे हम minutes, hours को minutes में करवट कर सकते हैं, और करमर्स की minutes को hours में, यहां multiplication 60 से करेंगे, और यहां division करेंगे 60 से, जो whole number मिलेगा, यहां वो hours को repotent करेगा, तो बच जाएगा, नीचे, यह minutes क्यों थे, क्योंकि 195 तो minutes है ना यहां पे, तो इनी से क्या बच र और यहां पे, ठीक है, clear हो गया, आगे चलते हैं, जो हम एक चीज और देखते हैं, वो क्या देखते हैं, question देखते हैं, question देखते हैं, question से बता सबेगा, question number one है आपका, आपकी screen पे, a cyclist कोबर 12 km screen है, और, तो एक cycle चलाने वाला है, वो 12 km चलता है, एक गंटे में, क्या करता है, question number first, 12 km in an hour, एक cyclist 12 km चलता है, एक गंटे में, तो बताएए, what is his speed in meter per second, उसकी speed तो बताने हैं, किस unit में, meter per second, मैंने आपको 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 options, कि आपको किस units में answer निकाता है, तो अगर आप यहां से ध्यान से देखे, एक गंटे में 12 km चल रहा है, तो speed क्य होगी, therefore speed क्या होगी, distance 12 km, time 1, an hour, एक वान, तो यह इसकी speed आपको 12, जिसको मैंसे प्रको आपको 12 km चलता है, तो यह इसकी speed आपको 12 km चलता है, अब पहला कोई option पाट है, उसको पूछा कि है, meter per second में speed बताओ, तो meter का मतलब kilometer को meter में convert करना है, तो 12 km चलता है, कि आपको 12 km च जगा लिखेंगे, 1000 meter, कमी, एक kilometer में 1000 meter होते है, और नीचे हमें चाहिए seconds, घंटे नहीं चाहिए, और सनी चाहिए, क्या चाहिए seconds, तो 1 और में कितने seconds होते है, 3600, यह साथ में लिखने है, यह 20, और 20, cancel, 6212, 6666, 212, 236, तो क्या आ गया, 10 by 3 meter per second, 10 by 3 meter per second, क्या किया, सिर्फ फिरिट्स को convert किया, उनकी value उसकी, 1 kilometer equal to 1000 meters, और 1 or equal to 3600 seconds, तो एको clear हो गया हो, second part है, उसमें जो speed थी हमारे पास, 12 km per hour, उसको हमने convert कर रहा है, इस unit, 10 meter per minute, उपर को meter ही चाहिए, तो 12 into kilometer की जगा, 1000 meters per hour, जो घंटे हमको minute में convert करना, तो 1 घंटे में कितने मिनट है, सिरफ 60 minutes है, यह 10, और 10 cancel, 6 to 12, तो 200 से करेंगे, this is 200 meters per minute, 200 meters per minute, तो आप देखे हो, एक इनसान है, उसकी speed 12 km पर और है, एक घंटे पे 12 km चल रहा है, आगर unit change करते हैं, एक second में कितना चलेगा, 10 meters, 10 by 3 meters चलेगा, और अगर पूछी, एक minute में कितना चलेगा, तो 200 meters चलेगा, तो आइपो भी आपको समझ आ गया होगा, कि किसी चीज की speed, meter में भी express होती है, km में भी, seconds में भी, और भी, तो that depends कि हमें पूछा आप कैसा क्या है, तो यह clear हो गया होगा, आपको थोड़ा सा, कि हमने कैसे जो है वो convert किया, अच्छा, इसमें एक चीज, directly क्या की जाती है, वो directly में आपको बता देता हूँ, वो क्या करते हैं, अगर आपको convert करना है, तो क्या करेंगे, तो तरीका में ने सिखा दिया, एक शॉटकर कहा जाता है, अगर आप याद अख सकते हो, तो आप याद रख लीजिए, तो कहते हैं, अगर आपको meter per second से kilometer per hour में जाना है, छोटे unit से बड़े unit में जाना है, तो आपको multiply करना है, multiply directly करना है, multiply by 80 by 5, meter per second से kilometer per hour में जाना है, तो 80 by 5 से multiply कर दीजिए, और अगर उल्टार है, यहाँ से यहाँ जाना है, तो जब यहाँ से यहाँ जाना है, तो इसको उल्टा होगे, 5 by 18, जैसे पर आप देखो, यह आपको पास 12 km पर आवा था, मैंने कहा था, इसको मीडर पर साइकंड में करो, तो directly क्या कर सकते हैं, इस सब को छोड़के, बड़े से छोटे में आना, बड़े से छोटे में, तो 5 by 18 लिखके, साथ में मीडर पर साइकंड, यह आजाएगा, 6 3 by 18, 6 2 by 12, 10 by 3, अगर आप देखे हैं, तो यह ही निकला था, यह ही निकला था, और यह 5 by 18 आया कहां से, फॉर्मुला नहीं कहीं से बना, बेसिकली यह ही से बना, 12, 1 km एकोल तो होते हैं, 1000 m, और 1 और होते हैं, 3600 seconds, तो अगर आप इन दोनों को से रो सॉल गोला, 2 0 2 0 cancel, 2 18 दा 36, 2 5 दा 8, मतलब यह जो पूरा नंबर है, यह निकल दिया आता है, 5 by 18, इसलिए बोला हमने इसको डिरेक्ट 5 by 18 से मर्टिक्लाइ करते हूं, यह इतना बड़ा लिखने की ज़रूर नहीं है, 1036, सीधे 5 अपान 18 लिख सकते हैं, तो अब यह आपके उपर, अगर आप यह याद करना चा जो कि 1 से, ठीकर 3.something आएगा, और यह ंपर चोटा नंबर है, नीचे बड़ा नंबर है, यह 0.something आएगा, तो इसमें से बड़ा कौन हुआ, यह हुआ बड़ा नंबर और यह हुआ बड़ा नंबर, और यह स्माल नंबर, तो आपको अगर अगर छोटे से बड़े में जाना तो बड़े numbers से multiply करना है तो 18 आपार 5 बड़ा याद रहेगा तो इसका अल्यूमिटेटर बड़ा यह नबर बड़ा यह वान से बड़ा रहा है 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 यह जोटा है थो जब छोटे से बड़े में जाना तो बड़े numbers से multiply करना है और फिर बड़े unit से kilometer अट बड़ा unit तो आप दितनी प्रक्टीज करेंगे आपकोगर साथ आहेगा आपको क्या देकार है नेक्क्त क्योसिं YouTube को आपको दिया है С्पीड वन किलो में पर और इस इक्वल टू स्पीड दी विए वन किलो में पर और एगृघंट्य में Ctrl शब तू तो basically यह option दिये हैं, हम इन options के हिसाफ से convert करना है किसको option number 2 में 1 km per hour तो देखो किस में convert करना है आप option में units देखो तो सब जगा meter और second है तो हम क्या करेंगे meter का बनाएं, kilometer का बनाएंगे meter और और का बनाएंगे second हो, एगंडे में कितने seconds होते हैं? 36 है तो यह बन गया thousand upon thousand upon 3600 meter per second तो कौन सा option है? जो भी option आपको दिख रहे है तो option number third है, thousand upon 3600 meter per second तो यहां मेरा बताने का यही मत्तुल था हमने देखना है answer को, options को कि कौन सा unit चाहिए उस unit में हम convert करना है यह था थी थोड़ी सी basic चीज है अब हम जो है अच्छे question पर आजाए तो पहले जैसे question number third है आप उसको पढ़ सकते है A car is running at a speed of 108 km per एक गाड़ी चल रही है तो पहले में question पढ़ लेता हूँ पर 108 km per hour से गाड़ी चल रही है What distance will it cover in 15 seconds? तो 15 seconds में कितना distance travel करेंगी तो मान लिया गाड़ी यहां से यहां तक चल रही है यह distance उसको travel करना था speed कितनी दी है speed दी गई है 108 km per hour और यह थ्याम में दिया हूँ है अब पताओ अगर 15 seconds के लिए गाड़ी चलती है 15 seconds के यहां से शुरू की गाड़ी और यहां तक गई 15 seconds में पताओ यह distance कितना था एक हंते में 108 दिया हूँ है एक हंते में 108 तो पताओ 15 seconds में कितनी चले simple question is यह गाड़ी एक हंते में 108 speed को में ऐसे पढ़ना होता है एक हंते में 108 km चलती है तो उसका 15 seconds में कितनी चलेगी तो आपको speed of distance speed का formula है distance upon time अब देखो यहां फे पुछा गया है s of t d है d पुछा गया है और यहां से d अदद कर लेंगे d आ जाएगा s into t s into t speed कितनी है 108 unit 7 में रखेंगे time कितना है 15 seconds है तो अगर आप देखो यहां seconds है यहां alls है तो हम answer नहीं निकाल सकते है अब इसको hours में convert करना यह इसको seconds में convert करना यह हमारा option बताएगा option में जो है basically वो distance है वो meter में है तो चाहे आप इसको convert कीगे चाहे इसको तो हमेशा बढ़े से जोटा convert करना easy है 108 किलोमेटर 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 में कितने seconds है 3600 15 seconds अब इस seconds और seconds cancel हो जाएगा अब इसको solve दीजिए यह कैसे solve करेंगे 3 5 15 3 12 चीक है अच्छ हमें एक चीज़ और में बताम हो गया किलोमेटर नहीं दिया इसका मक्तब है यहां पे हमें किलोमेटर को भी मीटर बनाना है 108 x 1000 इसको भी convert किया और इसको भी convert किया अगर आप देखें हम यह था 3600 seconds से second cancel बचा 36 3550 312 12 को किसे करें 12 को 9 से करें 108 आता है 9 x 10 9 x 5 45 को 10 450 450 मेटर 450 मेटर क्या पता चला हम कि अगर हम एक इंसान कार की बात है अगर एक कार एक गंटे में 108 km चलती है तो पंदरा सेक्री में इतनी चलेगी की formula distance upon time का लिखा हमने देखा unknown को हमने distance distance को अलब कर दिया दोनों के युनिट्स सेम करने की कोशिश की seconds or seconds ताके को चैंसल कर पाए है और distance हमें में मीटर में दिया गया तो इसलिए 452 मेटर तो आपको थोड़ा सा basic था time and distance का जिसमें आपने discuss कि speed क्या होती है speed basically कि कोई इंसान कोई कितने time में कितने km चलती है तो accordingly हम उससे बाकी चीज़ें बता सकते हैं कि वो किस ताइम में कितने किलोमेटर वो इंसान चल पर है चीक है? So this brings the end to the part 1 of this lecture अगले lecture में मिलेंगे कुछ advance अच्छे से कोशिंग करेंगे तो तब तक हम आपके साथ कुछ कोशिंग शेयर कर रहे हैं उन्हें प्रेक्टिस कीजिए और अब उस्पीड को पढ़ाएं Thank you Thank you